सीहं को वन का राजा कहा जाता है अत्यंत शक्तिशाली होता है उसका परिवार भी बड़ा होता है किंदेदी ऐसा हो जाए कि सीहं के परिवार में आपस में ही क्लेश होने लगे वो आपस में ही लड़ने लगें तो क्या होगा सिहं को मारक उसके परिवार को मारकर लकड बग्गेवर्ण के राजा बन जाते हैं अब यह बात केवल सिहं पे लागो नहीं होती है अब उतु हर एक व्यक्ति हर एक परिवार हर एक संप्रदा हर एक राज्ज़ पर यह लागू को सकती परिवार में यदि मतभेट बढ़ जाए तो परिवार तूटकर बिखर जाता है इतिहास साक्षी है यदि समाज के लोग आपस में ही लड़ने लगे तो वो राजा नहीं बनते अपितु कोई उनका लाभ उटा के स्वयम को राजा बना देता है एकता का महत्तो समझें आज आके बात आती है प्रेम क्योंकि यह प्रेम ही है जो सबको एक साथ रखके उन्हें आनंदत रख सकता है प्रेम से अधिक शक्तिशालियों और कुछ ने तो इस प्रेम को मन में जागरत कीजिए अपने परिवार मिलाई समाज मिलाई राज्य के साथ कहें राधे राधे